Namaskar dosto, swagat h aapka apne channel loan free India YouTube channel में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Home credit loan app के बारे में। अगर आपने Home credit से लोन लिया है, चाहे वो पर्सनल लोन हो या फिर आपने अपना मोबाइल फाइनेंस कराया हो और आपका लोन दोस्तों overdue हो जाता है, आप टाइम से अपने लोन की किस्त जमा नहीं करवा पाते, तो इस केस में दोस्तों आपके साथ Home credit क्या-क्या कर सकता है, क्या आपके खिलाफ कोई लीगल एक्शन होगा, क्या इनके Recovery agent आपके घर पर आएंगे, और अगर Home credit आपके साथ हरेसमेंट करता है तो आपको कैसे Home credit के हरेसमेंट से बचना है। आज का वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब करो और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लो। वीडियो आपको पसंद आएगा तो लाइक भी करना। दोस्तों कोई भी जानबूझकर अपने लोन को overdue नहीं करता। किसी समस्या के कारण दोस्तों आपका लोन overdue हो गया तो सबसे पहले आप डरना बंद कीजिए। आपको डरना नहीं है, अपनी जॉब के लिए ट्राई करना। अगर आपकी जॉब छूट गई है तो जॉब के लिए ट्राई करो, बिजनेस छूट गया तो दोस्तों छोटा बिजनेस कर लो, लेकिन ट्राई करो टाइम से repayment करने के लिए। दोस्तों जैसे ही आपका लोन overdue हो जाता है तो सबसे पहले इनके Recovery agent आपके पास बार-बार कॉल करेंगे। दिन में दो बार, चार बार, दस बार, पंद्रह बार, दोस्तों बहुत बार आपके पास कॉल करेंगे। व्हाट्सएप पर भी आपसे संपर्क कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर आपको धमकियां देंगे, चार सौ बीस केस लगाने की धमकियां देंगे, पुलिस भेजने की धमकी देंगे। लेकिन दोस्तों कोई भी पुलिस नहीं आती, कोई भी लीगल एक्शन नहीं होता और कोई भी कोर्ट केस नहीं होता। इनके Recovery agent वैसा आपको डराने के लिए ये सारे काम करते हैं, बाकी का दोस्तों कुछ नहीं होता। legal notice आता है जो कि वकील के द्वारा तैयार किया जाता है, आप उसे रिमाइंडर नोटिस समझें, ना कि legal notice. दोस्तों आपको डरने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी लीगल एक्शन नहीं होगा। अगर आपने ECS on किया हुआ है तो दोस्तों आपका ECS charge कटेगा। ECS लगे होने के कारण दोस्तों आप पर चार्जेस लगेंगे। अगर आप टाइम से repayment नहीं कर पा रहे, भी अकाउंट में ECS activate है उस अकाउंट में लेन देन आपको बंद कर देना चाहिए, क्योंकि आप जब भी पैसे डालोगे अपने अकाउंट में दोस्तों आपके पैसे कट जाएंगे। जो भी इनका चार्ज बना होगा दोस्तों आपके पैसे कट जाएंगे। तो इसलिए दोस्तों अगर आपके अकाउंट में ECS लगा हुआ है तो आप उस अकाउंट को यूज करना बंद कर दो। यदि आप ECS को बंद करना चाहते हो उसके लिए दोस्तों मैंने एक फुल वीडियो बना रखी है, जिसका लिंक आई बटन में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जाकर दोस्तों इस वीडियो को देखिए। इसके जरिए आपका ECS deactivate हो जाएगा। Home credit के दोस्तों Recovery agent आते हैं, गांव में आने का कोई फिक्स टाइम नहीं होता, जबकि सिटी में दोस्तों ये जल्दी आते हैं। जैसे ही आपका Home credit से लोन overdue हो जाए, सबसे पहले कंपनी को मेल कीजिए और बताइए कि मेरी ये समस्या है, इसकी वजह से मैं अपना repayment नहीं कर पा रहा और मुझे अभी छः महीने, एक साल, दो महीने, आठ महीने इतना समय और चाहिए, जब तक आप मुझे परेशान ना करें। आपके Recovery agent मुझे परेशान कर रहे हैं, बार बार पर कॉल कर रहे हैं, Recovery agent visit कर रहे हैं, तो आप इन सभी को stop करवाएं। अगर दोस्तों आपको फुल वीडियो देखनी है Recovery agent के phone call को बंद करने के लिए और Recovery agent को घर पर आने से पहले रोकने के लिए, दोस्तों इन दोनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
इन दोनों वीडियोज़ को जाकर देखिए, आपकी समस्या का समाधान ज़रूर होगा। दोस्तों, किसी भी पर्सनल लोन ऐप का टाइम से repayment ना करने पर दोस्तों आपका सिविल स्कोर बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाता है, जिसके चलते दोस्तों आपको फ्यूचर में कभी लोन नहीं मिल सकता। तो इसलिए कोशिश करें टाइम से repayment करने का। वीडियो पसंद आई है तो दोस्तों एक लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो। आप डरे नहीं, अपने काम धंधे पर ध्यान लगाएं और हमारे साथ जुड़े रहें।